Who are you?
Who? Who is but the form following the function of what, and what I am is a man in a mask.
तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं V for Vendetta के बारे में, इसके कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में। ये मूवी काफ़ी काफ़ी रियलिस्टिक मूवी है जिसमें आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। तो शुरुआत करते हैं। ये मूवी दो भागों में है, जैसे कि इसमें एक फ्यूचर 2032 की बात हो रही है और एक जगह 2015 की बात हो रही है। मूवी के अंदर दोनों कहानियाँ चलती हैं, वो दोनों कहानी मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। 2032 में क्या होता है कि यूनाइटेड किंगडम में कुछ ऐसे हालात हो जाते हैं वहाँ पे कि कर्फ्यू जैसा माहौल रहता है और किसी को भी कोई बात की आज़ादी नहीं रहती है। कहानी शुरू होती है 2032 से, जहाँ पे एक लड़की जिसका नाम एवी होता है, जो कि ब्रिटिश टेलीविज़न नेटवर्क में काम करती है, वो रात को कर्फ्यू जैसे माहौल में बाहर घूमती है। तो वहाँ पे उसे कुछ लोग जो नॉसफार पार्टी से बिलोंग करते हैं, जिनको फिंगरमैन बोलते हैं, वो सीक्रेट पुलिस कही जाती है, वो उनको परेशान करने की कोशिश करती है और पूछते हैं कि वो यहाँ पे क्या कर रही है। तभी वहाँ पे एक शख्स आता है जो mask लगाए हुए होता है और वो एवी को उन लोगों से छुड़ाता है। वी का ये mask लगाना एक हिस्ट्री से रिलेटेड है, वो हम आपको बताने वाले हैं। एक्चुअली 1604 ईस्वी में guy fawkes नाम के एक व्यक्ति ने उस वक्त के राजा जेम्स के साथ विद्रोह कर दिया था और जब उसको फांसी दी गई थी तो उसकी वजह से britain के लोग जो है उस guy fawkes नाइट को सेलिब्रेट करते हैं और guy fawkes mask पहनते हैं। वी भी उसी तरीके से guy fawkes को अपनी इंस्पिरेशन मान के ये mask लगाता है और उसे एज ए सिंबल यूज़ करता है। वी अपने आप को एवी के सामने इंट्रोड्यूस करता है और वो उसको ओल्ड बेली बिल्डिंग के पास लेके जाता है और वहाँ पे कुछ हिस्टोरिकल इंसिडेंट उसके साथ शेयर करता है।
Remember, remember the 5th of November, the gunpowder treason and plot. I know of no reason why the gunpowder treason should ever be forgot.
Scene में एक gunpowder plot के बारे में बात हो रही है, जो एक कॉन्स्पिरेसी थी जो guy fawkes ने 1604 ईस्वी में की थी और वो पार्लियामेंट को भी गन पाउडर से उड़ाना चाहता था। guy fawkes का ऐसा करना सरकार के खिलाफ विद्रोह करना था, क्योंकि वो सरकार के फैसलों से के खिलाफ था। उसी तरीके से आज जो देश में हालात चल रहे हैं उसके रहते वी ने भी ऐसा ही किया और ओल्ड बैली बिल्डिंग को डेमोलिश कर दिया। सरकार जो है वो इस खबर को ये बताती है कि वो उन्होंने ही ये डेमोलिशन किया है और वो नहीं चाहते कि पब्लिक को पता लगे कि कोई व्यक्ति है जिसने ये डेमोलिशन किया है, ताकि उनकी कोई सच्चाई उनके सामने ना आ जाए।
उसके बाद वी जो है BTN network television channel को हाईजैक कर लेता है और वहाँ जाकर अपना मैसेज लोगों में ब्रॉडकास्ट करता है। वो बताना चाहता है कि किस तरीके से जो वहाँ की government है वो तानाशाह हो चुकी है और वो अपना डर दिखाकर लोगों पर राज करती है। वो उन बातों के बारे में बता रहा था जो आज तक छुपाई गई हैं और वो दुनिया का सच लाना चाहता था। वो लोगों को बताना चाहता था कि आपको डर से बाहर निकलना पड़ेगा। उसने लोगों में एक उम्मीद पैदा करने की कोशिश करी ताकि वो लोगों का हौसला जीत सके और वो लोगों को यूनाइट कर सके। ऐसा करने पर वहाँ की पुलिस we को रोकती है और इस केओस में जो है एवी को चोट लग जाती है और वो बेहोश हो जाती है। फिर भी उसे अपने घर पे लेके आता है। वहाँ पर उनके बीच में आपस में बातें होती हैं। तब एवी उससे पूछती है कि जो डिमोलिशन तुमने किया है, क्या ऐसा करने से एक बेटर प्लेस बनाया जा सकता है? तब वी उसको बताता है कि इसकी कोई संभावना ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो, बट ये एक अपॉर्चुनिटी है, एक आइडिया है। डिमोलिशन करना सिर्फ एक विरोध जताना है सरकार के ख़िलाफ़, ताकि ये आइडिया सभी लोगों में पहुंचे और वो लोग यूनाइट हो सकें। वी ने देश के सभी लोगों से 5 नवंबर को याद करने के लिए कहा और 5 नवंबर को जो है वो पार्लियामेंट की बिल्डिंग के सामने आने को कहा। वो मैसेज दिया उसने। इसी खबर को वहाँ की government ने फिर झूठ कहा और कहा कि ये कोई terrorist है जिसने जो है इसको नेटवर्क चैनल को हैक करने की कोशिश की और अपना एक गलत मैसेज लोगों में पहुंचाया है। ऐसा नहीं है, ये एक terrorist है और उसको ये करार दे दिया गया कि वो उसे मार दिया गया है। बट ऐसा नहीं होता है। वहाँ एक कहानी में कैरेक्टर आते हैं इंस्पेक्टर फिंच, जो कि इस सारी चीज़ों को इन्वेस्टिगेट कर रहे होते हैं। उनको पता लग जाता है सीसीटीवी कैमरे के थ्रू कि जो है वी मरा नहीं है और वी जो है वहाँ से चला गया है और साथ में जो है एवी को भी लेके गया है। इंस्पेक्टर फिंच जो हैं वो एवी की हिस्ट्री और बैकग्राउंड और उनके फैमिली मेम्बर्स के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, तो उनको पता लगता है कि उनके जो पेरेंट्स थे वो रिवेलियन हो गए थे उस टाइम पे government के ख़िलाफ़ और उनका एक छोटा भाई जो था वो मारा गया था। अगले सीन में वी एक व्यक्ति को मार देता है जिसका नाम होता है लेविस, बट इसका पता आपको बाद में पता लगेगा कि लेविस कौन था। government लेविस के मरने की खबर इस तरीके से ब्रॉडकास्ट करती है जैसे कि ये एक नेचुरल डेथ थी हार्ट अटैक के द्वारा।
मिस्टर फिंच को ये पता था कि ये मर्डर तो वी ने किया है, लेकिन उसने ऐसा क्यों किया है इसके बारे में उनको नहीं पता था। वो लेविस के मर्डर और एवी के बैकग्राउंड के बारे में कुछ जानने की कोशिश कर रहे थे। तभी उनको पता लगता है इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कि लेविस जो है वो एक मेंबर था लार्किल डिटेंशन सेंटर का। एवी जो है वो वी को अपनी पास्ट हिस्ट्री बताती है, अपनी फैमिली के बारे में कि उसका भाई एक डिसीज़ की वजह से उसकी मृत्यु हो गई थी और उसके पेरेंट्स रिबेलियन हो गए थे और वो government के ख़िलाफ़ उन्होंने विद्रोह कर दिया था। एवी बताती है कि उनके माँ बाप में अक्सर झगड़ा हुआ करता था कि उनकी कभी भी मृत्यु हो सकती है, बट वो इस देश से बाहर नहीं जाना चाहते थे और इसमें देश में अवेयरनेस फैलाना चाहते थे लोगों में, ताकि लोग जागरूक हों। एवी जो है एक पोस्टर बांटती है यहाँ पे जिस पे लिखा होता है viral weapon developed by US military for use it in Middle East. मतलब कि उस वक्त जो यूएस के हालात चल रहे थे, जो कि लंदन तक आ चुके थे, राइट्स और केओस काफ़ी था, तो ये सारी चीज़ें जो अवेयरनेस है वो ये लोग फैला रहे थे। इस वजह से एवी के पेरेंट्स को वहाँ की government मार देती है। अब वापस लौटते हैं 2032 में। क्या हो रहा है कि जो एवी है, एवी को पता लग जाता है कि वी अब आगे किसका मर्डर करने वाला है, तो वो उसी व्यक्ति के पास जाती है जिसका मर्डर होने वाला है। इस व्यक्ति का नाम है एंथनी डेलीमैन, जो इंग्लैंड का बिशप होता है, मतलब कि इसको पोप बोल सकते हैं, जो चर्च में एज अ फादर होते हैं। वहाँ पे एवी इसको बताने की कोशिश करती है कि आपकी जान को ख़तरा है, लेकिन वो उसकी बात नहीं सुनता और वो उसके साथ जो है बहुत अजीब सा व्यवहार करता है। उसी वक्त जो है वहाँ पे वी आ जाता है और वो उसको मार देता है। एवी वहाँ से चली जाती है अपने बॉस गॉर्डन के पास और वहाँ पे उसकी बातें होती हैं गॉर्डन से। तब उसे पता चलता है कि गॉर्डन ने अपने कमरे में 14 ईस्वी की एक कुरान रख रखी है। <clears throat> तब एवी उससे पूछती है कि तुम्हारे पास कुरान क्यों है, तुम एक मुस्लिम भी नहीं हो। तब गॉर्डन उसका जवाब देते हुए बताते हैं कि कोई भी खूबसूरत चीज़ या पोएट्री जिसे मैं चाहता हूँ पढ़ना, उसे मैं पढ़ सकता हूँ, ये मेरी आज़ादी है। गॉर्डन उनसे ये भी बताते हैं कि मेरे पास बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इलीगल है और मुझे सरकार कभी भी पकड़ सकती है। गॉर्डन खुद एक government बेस्ड न्यूज़ चैनल में काम कर रहे होते हैं, लेकिन वो खुले तौर पे इसका विरोध नहीं कर पाते, लेकिन वो अपने में इसका विरोध ज़रूर करते हैं। लेकिन उसके बाद गॉर्डन ने अपने शो में एडम सटलर को सटायर किया और उसके बाद वहाँ की government उन्हें पकड़ के ले जाती है और मार देती है। इसके बाद फिंच जो है वो इसी इन्वेस्टिगेशन में लगे रहते हैं कि किस तरीके से उन्हें ये पता लग जाए कि ये जो मर्डर्स हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं। तब वो लार्खिल जो डिटेंशन सेंटर बनाया गया था 2015 में government के द्वारा, तो वो उसकी जांच पड़ताल करते हैं कि वहाँ पे कौन से स्टाफ काम कर रहे होते हैं। तब वो देखते हैं कि ज़्यादातर स्टाफ मारे गए हैं जिन्हें वीर ने मार दिया है। उसमें से एक डॉक्टर जो है वो अभी भी ज़िंदा है, बट उसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। इंस्पेक्टर फिंच अपने डेटाबेस में देखते हैं, जो लार्खिल का डेटाबेस होता है उसमें जितने भी लोग होते हैं वो सबको जो है वी ने मार दिया होता है, बट एक डॉक्टर होती है जिसका नाम होता है डॉक्टर डायना, लेकिन इस नाम का कोई भी डॉक्टर जो है उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। बाद में पता लगता है कि जो डॉक्टर डायना है वो उनका असली नाम डेलिया था और उन्होंने अपना डेटाबेस में नाम चेंज कर दिया था ताकि ये इन्फॉर्मेशन किसी को पता न लग पाए और वो उनकी जो असलियत है वो किसी के सामने ना आए। जब फिंच को ये पता लगता है कि डॉक्टर डायना ही डॉक्टर डेलिया है तो वो उन्हें बचाने के लिए निकल पड़ते हैं, लेकिन उससे पहले ही वी आकर उन्हें मार देता है। वी उन्हें एक इंजेक्शन से बहुत आराम की मौत देता है, क्योंकि डॉक्टर डेलिया को ये महसूस हो चुका था कि जो वो कर रही थी वो सही नहीं था। लेकिन उन्होंने ये सारी बातें जो लार्खिल डिटेंशन कैंप में जो भी हुआ था वो एक डायरी में लिख दी थी और उस डायरी को अपने कमरे में ही रख दिया था ताकि उनके मरने के बाद जो है उस सारी बातें लोगों को पता लग जाएं। वो डायरी जो है इंस्पेक्टर फिंच अपने साथ ले जाते हैं और उसको स्टडी करते हैं। अब तक की कहानी में ये पता लगा कि वी जो है वो डिटेंशन कैंप वाले जितने भी लोग उससे जुड़े हुए होते हैं उन सबको मार देता है। अब इंस्पेक्टर फिंच उस डायरी को पढ़ते हैं तो अब कहानी जो है 2015 में वापस लौट जाती है और वहाँ पे उन्हें पता लगता है कि government ने नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे एक डिटेंशन कैंप बनाया है जिसका नाम था लार्खिल डिटेंशन कैंप। इस डिटेंशन सेंटर में उन लोगों का रखा जाता था जो government के खिलाफ थे, जिन्होंने विद्रोह कर दिया था, या फिर वो लोग जो होमोसेक्सुअल्स थे, क्योंकि उस टाइम पे एडम सेटलर ने इन सारी चीज़ों पे पाबंदी लगा रखी थी, इन सारी चीज़ों को बैन कर रखा था, मतलब होमोसेक्सुअलिटी इलीगल थी। तो उन लोगों को जो होमोसेक्सुअल हुआ करते थे उनको जो है डिटेंशन कैंप में लाया जाता था। इन सभी लोगों पे बहुत सारे टॉर्चर्स और एक्सपेरिमेंट्स किए जाते थे। ये एक्सपेरिमेंट्स एक तरीके से एक म्यूटेशन होता था, मतलब म्यूटेशन करके उन्हें एक बायोलॉजिकल वेपन बनाना होता था कि किसी भी तरीके से इनकी पावर्स बढ़ जाए और इनका इस्तेमाल हम एज ए बायोलॉजिकल वेपन की तरह कर सकें। उसी डिटेंशन कैंप में एक लड़की आती है जिसका नाम होता है वेलेरी पेज। वेलेरी पेज एक होमोसेक्सुअल होती है, इसलिए उसे डिटेंशन कैंप में लाया जाता है और वो भी एक्सपेरिमेंट का शिकार होती है। जिस तरीके से बाकी लोग पर एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। इस एक्सपेरिमेंट में लोगों का म्यूटेशन किया जाता है और उन पर एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं ताकि उनकी पावर बढ़ाई जा सके। बट ये एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट्स बहुत नेगेटिव आते हैं और उसमें 75% से ज़्यादा लोग मारे जाते हैं। इस कैंप में वेलेरी पेज के साथ एक और शख्स होता है जिसका नाम होता है वी। उस पर भी एक्सपेरिमेंट होते हैं, लेकिन वो सर्वाइव कर जाता है। मतलब म्यूटेशन का असर उस पर पॉजिटिव होता है और उसकी कैपेबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं और वो डिटेंशन कैंप को ब्लास्ट करके वहाँ से निकल जाता है। ये सारे एक्सपेरिमेंट जिन लोगों के अंडर में हो रहे थे वो थे एंथनी, लेविस और डॉक्टर डेलिया। तो आपको समझ में आ गया होगा कि वी ने सब लोगों को क्यों मारा था। ये कहानी में बहुत लास्ट में पता लगता है। वी जो है वो अकेला सर्वाइवर होता है और वो इन सब के बारे में जानता है और इनके वी के अलावा किसी और को इस इंसिडेंट के बारे में ज़्यादा पता नहीं होता है। कहानी में एक नया मोड़ आने वाला है जो आपके होश उड़ा देगा। ग्रीडी, जो नॉस फायर पार्टी मतलब एडम सटलर की पार्टी का ही एक लीडर होता है, ग्रीडी चाहता था कि जिस वायरस के म्यूटेशन से वो बायोलॉजिकल वेपन्स बनाना चाहता था वो तो बन नहीं पाए, लेकिन अगर यही वायरस हम अपने कंट्री के लोगों में फैलाएं तो एक केओस बढ़ेगा, सामाजिक जो शांति भंग होगी और लोग जो है हमारे पास आएंगे और उसके एवज़ में हम वैक्सीन रिलीज़ करेंगे और उसके बदले में हमें काफ़ी पैसा भी मिलेगा और इस केओस में हम जो है इलेक्शन जीत लेंगे। क्योंकि ग्रीडी जो था वो सटलर का ही पार्टी का एक लीडर हुआ करता था और वो चाहता था कि सटलर जो है chancellor बने। तो इसके बाद फिर क्या हुआ कि वायरस को रिलीज़ कर दिया गया और वायरस को ऐसी जगहों पर रिलीज़ किया गया जहाँ पे इसके फैलने के चांस बहुत ज़्यादा थे, जैसे स्कूल में। वहाँ पे एक बहुत फेमस सेंट मेरी स्कूल था। ये वही स्कूल था जिसमें एवी का भाई पढ़ता था और वो इसी वायरस की वजह से मारा गया था। इस वायरस से पूरे देश में काफ़ी लोग मारे गए और इस वायरस को अलग-अलग जगहों पे इंजेक्ट किया गया, जैसे वाटर बॉडीज़ को, ताकि उससे इसका कंटेमिनेटेड और ज़्यादा बढ़ जाए, रेलवे कोचेस में, ताकि लोग सफ़र करने वाले वो और भी ज़्यादा वायरस से इन्फेक्ट हो जाएं। मतलब पूरी तरीके से एक कंट्री में केओस की स्थिति पैदा कर दी गई और उसी बीच इलेक्शंस जो हैं वो हो गए। और मीडिया इस खबर को इस तरीके से ब्रॉडकास्ट करती है कि terrorist का अटैक है एज ए बायोलॉजिकल वेपन, तो terrorist ने वायरस को फैलाया है, ये न्यूज़ पूरे देश में फैला दी जाती है। एक साल बाद वहाँ के रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट को गिल्टी करार देकर उनको एग्जीक्यूट कर देते हैं और ये बताकर कि उन्होंने ही वायरस फैलाया है। वायरस फैलाने का मकसद इलेक्शन जीतना ही नहीं था, लेकिन वो चाहते थे कि जो नॉस फायर पार्टी के लोग थे जैसे लेविस को वी ने मार दिया था, क्योंकि लेविस फार्मा कंपनी का एक मेजर शेयर होल्डर था। उसको पता था कि अगर वैक्सीन बनती है तो वो उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट ले सकता है, इसीलिए वी ने उसको मार दिया था। अब वापस आ जाते हैं 2032 में, क्योंकि फिंच जो है ये डायरी पढ़ रहे हैं और ये सारी बातें हमें डायरी से पता लगी हैं। फिंच को पता लग जाता है कि जितना भी केओस या जो भी वायरस फैलाया गया है वो नॉस फायर पार्टी की तरफ से एडम सटलर ने फैलाया है और ये government का ही काम है। फिंच बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं जब उन्हें पता लगता है कि वो भी उसी government के अंडर एक इंस्पेक्टर के रूप में काम कर रहे हैं जिसने बाकी सभी लोगों को मार दिया है या फिर एक केओस फैलाने की कोशिश की है। उधर गॉर्डन ने जो है एडम सटलर पर सटायर किया होता है, तो सटायर करने के बाद वहाँ पे उसे पुलिस पकड़ के ले जाती है। एवी को अरेस्ट कर लिया जाता है और उसे एक कमरे में लाया जाता है। वहाँ पे उसे टॉर्चर किया जाता है और उससे पूछा जाता है कि वी कहाँ है। उसे लगता है कि government ने उसे अरेस्ट किया है, पर उसे वी के लोगों ने ही अरेस्ट किया होता है। उस कमरे में उसे वेलेरी के वो पेपर नोट्स मिलते हैं जो वेलेरी ने वी से शेयर किए थे अपने ज़िंदगी के एक्सपीरियंस। उन सारे एक्सपीरियंस को पढ़ने के बाद अब एवी फियरलेस हो जाती है और अब उसे किसी का डर नहीं रहता। जब उससे पूछा जाता है कि तुम वी का पता बताओ नहीं तो हम तुम्हें मार देंगे, उस पर वो कहती है कि चाहे तुम मुझे मार दो लेकिन अब मुझे किसी का डर नहीं है। जब ऐसा होता है तो उसके बाद उसे एक तरीके से रिलीज़ कर दिया जाता है। जब वो रिलीज़ हो जाती है तब उसे पता चलता है कि जहाँ पे वो रिलीज़ है वो एक्चुअली we का ही प्लेस है। उसे पता लग जाता है कि वी ने ही उसे किडनैप किया था और उसे टॉर्चर किया था। तब वी उसे बताता है कि वो सारा टॉर्चर इसलिए दिया गया ताकि वो उसकी सिचुएशन को समझ पाए और फियरलेस हो पाए। उधर सटलर चाहता था कि जितनी मौतें हो रही हैं उनके बारे में जल्दी पता लगे और उन लोगों को अरेस्ट किया जाए। इधर फिंच जो है वो जानने की कोशिश करता है कि कुछ जासूस जो ग्रीडी की जासूसी कर रहे थे उनके बारे में, तो उसे पता लगता है अपने डेटाबेस से कि जो 3 जासूस थे वो ग्रीडी की जासूसी कर रहे थे, लेकिन उसमें से 2 लोग तो मारे गए थे लेकिन एक जासूस जो अभी मरा नहीं था। अब यहाँ पे क्या होता है कि उसको मैसेज आता है फिंच को कि वो जो तीसरा जासूस है जिसका नाम रॉकवुड है, वो रॉकवुड उसको कोई इन्फॉर्मेशन देना चाहता है और वो उसे फिंच को एक जगह पे मिलने बुलाता है। फिंच उससे मिलने जाता है और उससे पूछता है कि तुम्हें क्या पता है। तब रॉकवुड उसे जो है नॉस फायर और 2015 की सारी घटनाओं के बारे में बताता है। वी उनको ये भी बताता है कि डर से लोगों को किस तरीके से काबू किया जाता है, ये सबसे बड़ा मास्टर प्लान होता है।
बाद में फिंच को पता लगता है कि रॉकवुड तो 10-12 साल पहले ही मर चुका है। इसका मतलब कि ये कोई और नहीं, ये वी ही था जो डिस्गाइज करके चला गया। इसके बाद we greedy के पास जाता है और उससे एक सौदा करता है कि अगर वो सटलर को उसके हवाले कर दे तो वो सटलर की जगह ले सकता है। ये सौदा ग्रीडी मान जाता है और सटलर को अपने कब्जे में लेकर वी के पास ले आता है। वहाँ पे ग्रीडी जो है सटलर को मार देता है वी के कहने पर। ग्रीडी चाहता है कि वी का mask उतारा जाए, लेकिन वी उसे भी मार देता है। ग्रीडी के लोग भी वी पर हमला करते हैं और उस पर गोलियां चलाते हैं, जिससे वी भी काफ़ी गंभीर रूप से घायल हो जाता है। लेकिन we last में ये बताना चाहता है ग्रीडी को कि आइडिया कभी नहीं मरता।
There is an idea, Mr. Creedy, and ideas are bulletproof.
5 of November आ चुका था, जिसके लिए वी ने सारी पब्लिक को पार्लियामेंट बिल्डिंग के पास बुलाया था। अब वो करीब करीब मरने की हालत में हो चुका था। अब वो एवी के पास आता है और टनल में उससे मिलता है। एवी जो है गन पाउडर के साथ ट्रेन को तैयार कर लेता है पार्लियामेंट को डेमोलिश करने के लिए, जिसमें उसकी मदद एवी करती है। एवी ट्रेन को स्टार्ट करने जा रही होती है, तभी वहाँ पे फिंच आ जाता है और उसको रोकने की कोशिश करता है। एवी उसको बताती है कि वो फियरलेस है और अब वो सच के साथ है, अब उसे किसी का डर नहीं है। फिंच को एहसास हो जाता है कि जो एवी कर रही है वो सही है, इसलिए वो उसे नहीं रोकती और उसका साथ देती है और ट्रेन को जाने देती है। ट्रेन जो है वो पूरी पार्लियामेंट बिल्डिंग को जो है डेमोलिश कर देती है और वहाँ पे सारे लोग जो भी आए होते हैं, जिन्होंने mask लगाया होता है, क्योंकि वी ने सब लोगों को mask बांटे होते हैं वहाँ पे, और वो सारे लोग जो हैं mask पहनकर आए होते हैं और एक गैदरिंग अपनी प्रेजेंट करते हैं। तो इस तरीके से इसमें ये दिखाया गया है कि वी एक आइडिया है, वी की एक आइडेंटिटी है, एक सिंबल के रूप में, सिंबल जो कि एक पावर देता है, बट ये पावर मिलती है लोगों से। अगर लोग गैदर हो जाए और जो भी government है उसके फियर से आज़ाद हो जाएं, जो कि वी चाहता था कि लोग जो government के अधीन काम कर रहे हैं, जो डरे हुए हैं, वो उन जंजीरों को तोड़ दें और अपने आइडियाज़ के थ्रू जो है वो देश में रहें। तो hope you understand about it. आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। आपको कौन सा आइडिया अच्छा लगता है, क्योंकि आइडियाज़ are bullet proof. अपने आइडियाज़ कमेंट में लिखिए। Thank you very much.